लो गाइज वर्कम बैक तो डिस्टेडी दिरस्कुमारा अभी तो अम्हें तो करने वाले रगा का मॉख टेस्ट ठीक लेकिन उससे पहरे सबसे इंपॉटेंट सवाल मैं आप से पूछूंगा सब कॉमेंट करके बताना ठीक है मैं आपसे यह पूछना चाहता हूं कि अभी आ आपको प्राब्लम आ रहा है यह हर चीज कॉमेंट करके बता हूं मेरे को विकाद आप कॉमेंट नहीं करोगे तो मुझे समझ के आएगा कि आपको कि चीज की जरूरत है रियल टाइम एक्जाम में तो उसके एकॉर्णिंग में कॉंटेंट को अपने आगे तियार करके आप आपकी टेलिग्राम चैनल जोईन कर ले ना क्लासे जो मैं करा रहा हूं यूटूब पे उनकी पीडियाप देता हूं टेलिग्राम पे सर्च कर रहा है पहला कोशन देखो कहा रहा है कि आपसे कि सीख गुरूप होना सच्चा पादसा के तौर पर जाना जाता है सच्चा बा सब्सक्राइब कर देखो हम लोग कहते ना कि यह बहुत ही सड़ा सचीज है वहां पर मत जाओ मत जाओ कर कर देखा पे इस तरीके सा जान चुकी है कि पाकिस्तान एक सड़ा हुआ देश है तो वह वहां से पसंद नहीं करती जोग आपको या तक ना हुए चाहिए पाकिस्तान से करकर रिखाने गुजरती है भारत पांगलादेश में मार्शोकर गुजरती है ठीक है आगे देखो टाइटन किस गरह का सबसे बड़ा प्रकेटिक उपगरा देखो टाइटन यहां तक ना टाइटन जो है ना सबसे बड़ा उपगरा नहीं है उस उस गरह का स से जानते हैं विरस्पती क्या है ठीक है ना तो यह चीज आपको याद अखना चाहिए और जो टाइटन है वो सबसब्सनी के सबसे बड़ा सैटलाइट है एक फूल फाम आप सीएओ किसी भी कंपनी के सीएओ होते हैं सीएओ देखो एक सीएओ अलग होता है एक CEO अलग होता है, CEO का मतलब होता है Circle Officer, CEO का मतलब होता है Chief Executive Officer, ठीक है, तो ये Company में होते हैं CEO, जैसे Google के CEO होते हैं, जैसे सुन्दर पिछाई हैं, ठीक है, व्यासे भी किसी Company के CEO होते हैं, और आपने देखा होगा ब्लॉक, स्थर पर ये सबी जगवापे CEO होते है, Circle Officer, आगे है राष्ट्री युवादिवस कम मनाया जाता है, बताओ, 12 जन्वारी को, राष्ट्री युवादिवस कम मनाया जाता है, 12 जन्वारी को, देखो, एक राष्ट्री युवादिवस अलग है, और अंतराष्ट्री य यात्रा करने वाले प्रत्रम प्रेसिडेंट कौन थे जो सम्मरीन से यात्रा किये थे बलो कि एक ऐसा कोशन है बड़ा कोशन है वो डॉक्टर एपीज अबदुल खिलामी थे जब से यूनिक ठीक है युन्होंने पंडूबी से जल यात्रा किया था बाकी कई आगे हम लोग मैं से करेंगे रिजनिंग करेंगे उससे पहले कुछ इंपोर्टेंट चीज़े बताऊंगे आपने जीके में अच्छा के लिए बहुत दा हेलफुल होने वाली है ठीक है और इसके अंदर हमारे साथ है रिजनिंग की पीडिएफ है जो की रागा के पोसें हमारे पीडियफ के पैटर्ण से आएगा रागा की 100% मैथ की कोशन हमारे पीडियफ से आने वाले ठीक है सेम कंस्ट का यूज कर गे और सब्सक्राइब और GKB कोशन अल्मोस्ट पीडिएप से ही देखने के लिए मिलेगे तो सारे पीडिएप को एक्जाम से पहले आप मैं कहा रहा हूँ मैं गैरंडी दे रहा हूँ आप एक्जाम से पहले दो बर बना कर जाओ दो बर रट लो खाली बढ़ियां से पढ़ लो और सात्वा नंबर कहा रहा PQR एक संदी बाहूत रीवोजर समें PQ जो है न वह बराबर है PR के तथा QR जो है वह qr की value है PQ की और PR की value 15 cm और QR की value 24 है तो PS जो है na QR का लंग संदी भाजक है ठीक है तो यह थोड़ा सा difficult label का questions आ रहा होगा बहुत दों को नहीं पता होगा ठीक मैं इसको समझाता हूँ पहले value put करते है PQ की value 15 है PR की value 15 है QR की value जो यहां से यहां तक है that is 24 ठीक है अब देखो जब मैं यह कहा रहा हूँ ना कि यह जो है ना यह PS लम समधिभाजा का मतब एक perpendicular भी लम भी है और दोनों को समधिभाजा का simple से logic है इसमें 2 triangles बन गए अब मेरे पास मैं किसी एक triangle को लेकर ऐसे निकाल सकता हूँ P S Q is equal to क्या हो जाएगा यह 15 हो जाएगा यह 12 हो गया और यह हमारा बाट हो गया चाप right को लेलो या फिर left को लेलो किसी का भी लेलो बत्यवाही होने वाला है यह हमको hypotenuse पता है तो hypotenuse minus क्या हो जाएगा square करेंगे तो base का square P बराबर यह होता है न P is equal to कितना हो जाएगा 15 का square minus 12 का square दो सो पचीस 144 गटा लो जो वैल्यू आजाएगा आपका वही अंसर हो जाएगा 81 that is 9 option number D हमारा सही है तो कहोगे किया एक मैंसरेशन का के नहीं है तो मैंसरेशन का ही concept used किया geometry गाउमने कुछ किया है निसके अंदर तो यह geometry से मत समआज जाना इसको मैंसरेशन का ही question है इसको geometry मत कहना कि यह geometry है humanitarian का पूरा concept use किया कुछी भी geometry यूज नहीं किया कोई भी हमने triangle के property का यूज नहीं कर रहा, ठीक है, चलो, फिर कहरा है कि एक सीडी जमीन के साथ 30 डिगरी के कोंड पर दिवार से जमीन पर रखे जाती है, दिवार की उचाहिए अगर 14 मिटर है, तो सीडी की लंबाई का पता करो, कोई भी सीडी आप ऐसे नहीं रखते हो, सीडी ऐसे रखे जाती ह ठीक है, दिवार की उचाहिए, तो यह हमारा दिवार की उचाहिए 14 मिटर है, तो यह हमारा दिवार है, जिसकी हाइट है 14 मिटर, तो सीडी की लंबाई बताओ, और यह हाइपोटनियस, की वैल्यू पूछ रहा है, तो यह क्या क्या दे रखा, पी की वैल्यू है, 14 और एच की वैल्यू निकाल ली है, तो किस में जाएगा, तो साइन ठीटा बराबर क्या होता है, लंब बता में, कर्ण, ठीक है, मतलब पी बाई एच, तो हमको दे रखा, यहाँ पर 30 डिगरी, तो साइन 30 डिगरी बराबर क्या हो जाएगा भई, पी बाई एच हो जाएगा नो, तो पी की वैल्यू कितनी है, 14 और एच की वैल्यू रहे इतनी, तो मेरे को बताओ, साइन 30 की वैल्यू क्या होती है, 1 बाई 2, बराबर 14 बाई एच, तो एच बराबर हो जाएगा 28, तो 28 ओ कोशन था वो भी triangle का ही sorry height and distance कहते हैं उसको वो question था यह trigonometry का question है triangle का question नहीं था यह कहते है ने triangle concept का triangle बनाके और उसका use करते हैं हम लोग height and distance में जो कि 3 code में थी trigonometry की कहते हैं अप्लिकेशन है उसमें यूज होती है फिर है 210 square 45 थीक है question कहा रहा है प्लस में cos square 30 degree minus sin square 60 degree की value बताओ देखो 1045 की value कितनी होती है 1 तो 2 into 1 का square कर दो plus cos 30 degree की value क्या होती है root 3 by 2 root 3 by 2 का square कर दो minus sin 60 की value क्या होती है root 3 by 2 2 तो red is sky square कर दो कहारी खतम यह तो गई देखो plus minus तो कड़ जा नहीं यहीं पर यह क्या मिल गया 2 मिल गया ठीक है तो option number भी बहुत ही simple simple question है खाली थोड़ा सगर सबकी value पता होगी और exam में देखना एरफोर्स में ऐसी देगा exactly ऐसी देगा खाली value put करना होगा equation में sign के 10 कर देगा quad कर देगा उनकी value आपको पता होने चाहिए फिर क्यारे राम और सुहन क्रमसब 20 km पर आर एं 30 km पर आर की रफ्तार से दोड़ते हैं वे एक ही बिंदू से विप्रित दिसा में दोड़ते हैं मतलब मालों यहां पर दुन्हों खड़ा हैं गोई दर जाता है और यह दर जाता है तो उस समय का पता लगाओ जो वह दोनों मिलके से क्या कहरे रहे ना अलग-अलग डिरेक्शन वे जारें तो उस समय वह व्या करते हैं लोग रिलेटिव स्पीड में निकाल लेते हैं या फिर इसका अलग भी फर्मुलार डिलेटिव स्पीड से कर आपको नहीं बनाना हो तो दूसरा मिधर से बना सकते हूं लेकिन बराबर क्या हो जागा 400 बटा में 50 एक आर्स ठीक है तो आपसे नंबर ए में है अधरवाइस टाइम बराबर होता है डिस्टेंस बटाई स्पीड ठीक है तो बतिया वही हुआ अपको अपको लिला के तो रिलेटिव स्पीड आपको पता होना चाहिए तो एक शिगती क्या होत पता है सबसे पहले जो लिख रहा है याँपए पिसे नदर क्या दे रखा यह चलता क्या सबसे पहले मुना बढ़ा है P से तो Q ratio P की value क्या हो जाएगे क्या तीन मुना बढ़ा है क्यों तो 3 ratio 1 हो जाएगा फिर गया रहा है यहां पर R जो है ना P से 12 वर्स बढ़ा है तो R minus P बराबर इसकी value 12 आने चाहिए क्योंकि R बढ़ा है P से 12 साल तो उनों के बीच का difference 12 साल के है तो हमने इस तरीके से निकाल लिया और थर्ड कंडिशन के अराम से P Q R तीनों की value 57 years है तो माल लो यहां से मेरे को क्या मिल के आ रहा है तो Q बराबर 3X P बराबर X यह हो गया ठीक है तो मैंने यहां से रख दिया पी बराबर इतना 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 तो मैं यहां सनक something something value निकालने की कोजस करूँगा तो अराम से बन जाएगा ठीक है देखो दूसरा तरीका है जा फिर इसी तरीके में हम लोग और shortcut use करते है तो shortcut कैसे use करेंगे मैं बताता हूँ मैंने यहीं पर देखो इस वाले की अंदर ही मेरे को कुछ कर देना है जैसे यहां पर मैं R बराबर लिख सकता हूँ ना 12 प्लस P आगे answer हमारा तो देखो अब यह क्या हो गया वही 12 प्लस P तो यहां पर P की value उमने क्या माना है X तो मैं पर सबकी रख दूँगा P बराबर है हमारा X Q बराबर 3X और R बराबर 12 प्लस X is equal to 57 और चारिक 5X ब्लस 12 बराबर 57 और 5X बराबर क्या हो जाएगा 12 माइनस होगा 47 तो X बराबर हो जाएगा 9 आगे हमारा X बराबर 9 तो Q बराबर 3X थाना हमारा तो मतलब 3 इंटू 9 बराबर 21 तो हमसे Q माइनस R की वैल्यू पूछ रहा है तो Q बराबर है कितना 27 और बराबर 21 यह ठीक है option नमबर B अब हमें यहां पे कुछ भी difficult method नहीं लगाया हमने सिर्फ basic सा calculation किया जो कि जतना speed कर लोगे उतना जल्दी बनेगा otherwise यह क्या होगा complicated हो जाएग आपके लिए फ्लड़ बी द्वारा उसी काम को अकेले समाप करने के लिए आप एक्षित कितने दिन लगेंगे देखो A ratio B अगर निकालेंगे efficiency के तो B 40% अधिक कुछा लया तो यह 100 ratio 140 हो जाएगा ना तो 5 ratio 7 हो जाएगा हमारा A ratio भी तो यह कहलो ना कि देखो A 21 days में कह रहा है मतलब A 21 दिन में कर सकता है 5 efficiency के साथ हमने time and work में एक formula पड़ा था efficiency 1 into D1 is equal to efficiency 2 into D2 तो A की efficiency कितनी है 5 unit है और वो 21 दिन में काम खतम कर रहा है तो B कितने दिन में कतम करेगा भाई तो B की efficiency 7 unit है तो यह मालोगो D2 days में खतम करेगा तो 7 आई case तो D2 बराबर 15 days तो B जो है ना वो 15 दिन के अंदर का आपको निप्टा लेगा तो मेरे हिसाब से यह तरह का बहुत बेटर है बीना basic से गए क्याते ना दो से तीन लाइन में काहा नहीं हो जाएगा अगला question देखो इसको कैसे solve करें अंडरूट 0.2304 प्लस में अंडरूट 0.1764 और डिवाड़ेड़ बाई अंडरूट मैं इधर लिखता हूँ विकाद इनका में भी परिमे करने की नौबात आजा ठीक है यह मैंने YouTube पे free classes में मैं करा रहा था ना जब basic से तो बच्चे ने इंट्रेस्ट ने लिए तो सारी math की classes मेरे को basic concept बंद करने पड़ गई बिकास बच्चे इंट्रेस्ट ही ने लिए तो पढ़ाने का कोई मतलब नहीं बनता है यह ऐसे questions को बनाने में कितना आपको help मिल रहा होगा अगर वो concept पढ़े होगे तो हम लोग क्या करेंगे इसका इसके लिए मैंने जब भी देखो पताया था ना कि under root a plus under root b divided by same चीज under root a minus under root b हो तो ऐसे question को बनाने के लिए 2 into a plus b बटा में a minus b का use करते हैं ठीक अब root को बोल जाते हैं तो 2 into क्या हो जाएगा 0.2304 plus में 0.1764 divided by 0.2304 minus 0.1764 का use कर रहो क्या मिल जाएगा मेरे को इसके अंदर जोड़ गटाओ करने के बाद यह मेरे को मिल जाएगा 0 6 10 में से 6 चार हो जाएगा और यह 12 में 7 गया चार हो जाएगा तो 0.0.4068 divided by ठीक है और यह मेरे को मिल जाएगा 0.054 अब इनको आप 2 से multiply कर लो तो यह मेरे को मिल जाएगे यहां से यह कटेगा क्या चार दूनी आठ पान इससे यह डिवाइड नहीं होगा नहीं हो जाएगा तो बन जाता है तो लगबाग यह 5.53 की लगबाग आ रहा यह पंदरा के करीब में आ रहा आप्सन अंसर कर सकते हैं यह अंसर कर सकते हैं आगे देखते हैं 14 नंबर कोशन क्या कहरा है हमारा तो डिफिकल्ड नहीं था है कल्कुलेशन डिफिकल्ड था बाकि यह तो तरीका एजी ही था यह अपने मासिक वेतन का 20 प्रतिसत बचाता है य खुझ से अगर वह 20% सेव कर रहे है तो 80% खर्च कर रहे है और खर्च कर रहे है कितना वह 6,000 तो मालों उसके इंकम का 80% खर्च कर रहे है तो 80% is equal to 6000 यह ठीक है तो अगर हम कटाएंगे तो कट जाएगा क्या यह इससे एक 0000 कटा लो यहां से फिर चार के टेबल से दो बार में यह 25 बार में देन यह थीन बार में कट जाएगा 300 तो इंकम कितना हो जाएगा 75,000 तो थीक है तो कह रहे है उसका मासिक बचत बचा लो वहीं इंकम हमारी क्या है सेविंग बराबर क्या आउजाती है यहां मैं लिख रहा हूं इंकम में से क्या करोगी आप एक्सपेंस खतम कर लो गटा लो तो इंकम 75 वैसे तो मुझ जुबानी में बोल दू लेकिन समझाने के लिए मैं लिख रहा हूं उसको और कुछ नहीं वैसे तो मुझ जुबानी भी हम बोल सकते थे कि देखो कमा रहा है पच्छतर सो खर्च कर रहा है छे अजार तो गटा लो लेकिन मैंने समझाने के लिए लिख दिया यहां ठीक है चलो अब किरा दो संख्या है ना 3 ratio 4 के ratio में उनका मसा अगर 4 है तो उनका LCM कितना हो जाएगा तो भाई देखो जब भी सवाल ऐसा आए ठीक है कि उनका हमको अगर SCF पता हो ठीक है ratio हमको पता हो और LCM पूछ रहा हो तो देखो मैं बताता हूं क्या इसका answer करना आप लोग सिंपल सा लॉजिक में बोलता हूं आपको ratios multiply SCF ratio क्या है 3 into 4 into SCF क्या है 4 48 अंसर आप करके देख लो basic नियम जो जानते होगे उससे यही आना है आपका answer ठीक है तो 48 हो जाएगा देख लो मनीश दक्षिन के और संमुक है या फिर दक्षिन गे संमुक है वह दक्षिन में देख रहा है वो उसकी 90 डीगरी दाय मुड़ा ओर 8 किलोमेटर चला फिर वह दाय मुड़ा 6 किलोमेटर चला रारंबिक बिंदो रंति बिद्दू की बीच की नियूंतम दोरी क्या है मालों यहां से वो ना साउथ में देख रहे हैं साउथ में जा रहा है कितना साउथ में जा नहीं है वो यहां से ना कहा रहा है साउथ के समूखा और 90 डिग्री दाएं मुढ़ कर 8 किलोमेटर चलते हैं तो south में जब देख रहा है तो right किदर देखते हैं थोड़ सा नीचे बनाते हैं तो right इधर जाएंगे हम लोग 90 degree मुढ की 8 km चलते हैं फिर यहां से right मुढ कर हम लोग 6 km जाते हैं तो मालो a से b तक की distance पूछ रहा है यह वाली 5 तो hypotenuse हो गया ना तो hypotenuse बराबर क्या होता है रूट अंडर पर्पेंडिकुलर का स्क्वार प्लस में 20 का स्क्वार डाट इस 6 स्क्वार 8 स्क्वार 36 प्लस 64 मतलब अंडर रूट 100 बराबर 10 किलोमेटर एकदम कहोगे ना कि आज क्या हो गया आपको त्रिकोड मित्य और इतना सारा कंसेप में ने यूज करा दिया एक ही दिन में देखो कहरे ना जी ओ यू आर्ड योड को IQSTF लिखते हैं तो उसी बासा में एक पी एच आईड को क्या लिखेंगे देखो जी ओ यू आर्ड को हम लिखते हैं IQSTF ठीक है तो जी में हमने कितना आड कर रहा भाई प्लस टू कर रहा ओ में हमने कितना कर रहा प्लस टू कर रहा डी में हमने कितना कर रहा प्लस टू कर रहा आर में भी प्लस टू कर रहा है तो कुछ लोग अतना ही देखते देखते ना ऐसे करेंगे a है, p है, h है, i है, d है a में 2 add कर दोगे तो c मिल जाएगा ठीक है, p में 2 add कर दोगे तो p q r और h में क्या करेंगे न फिर 2 add कर देंगे, तो i z मिल जाएगा तो और c r j वाला option नमर ही answer कर देंगे तो फिर वो गलत हो जाएगा, क्यों क्योंकि s में 2 minus कर रखा गया sorry q में 2 minus कर रखा गया तो मेरे को h में भी 2 minus करना है ठीक है, तो h में जब मैं 2 minus करूंगा, तो क्या मिलेगा, f मिलेगा मेरे को, फिर i में 2 add करना है फिर d में 2 add करना है तो j k d f तो मेरे को ये मिल जाएगा ठीक है, c r f k f option number C मिलेगा तो कोई युल्दी बाजी नहीं होनी चाहिए आराम से पढ़ो देखना बीच वाले में बस confusion क्रेट करने के लिए कर रखा गया बीच में do minus बाकी आगे पीछे दो दो की दो प्लस एड कर रखा एटींत नमबर देखो 15 का और 4 का value 241 आएगा तब इस लोग कहेंगे ठीक है चलो 15 का square 200 का चीज और 4 का क्या होते है square 16 होते है तो एड कर दोगे 241 आजाएगा ठीक है और हम लोग यहाँ पर यह कर रहे है उसी परकार 9 का square कितना होता है 81, 7 का square कितना होता है 49, 130 हो गया उसी तरीके से 20 का square कर दोगे 400 और 8 का square कर दोगे 64 तो 464 हो गया तो कुछ लोग कहेंगे option number C सही है लेकिन गाईज यह बिल्कुल भी सही है ठीक है इसमें कोई doubt नहीं है आगे बढ़ते है 19th number question देखो कहारा ना कि देखो अगर minus का मतलब plus है plus का मतलब minus है multiply का divided, divide का मतलब multiply तो इस equation के अंदर अगर हम value को change कर देंगे तो क्या answer हैगा कहारा ना कि multiply का मतलब divided plus का मतलब क्या है minus है फिर minus का मतलब क्या है plus है और फिर क्या हो जाएगा भई divide का मतलब multiply है और plus का मतलब क्या है minus है तो 9 एकम एक 9 दोनी 18 तो 12 माइनस 4 14 प्लस 3 दोनी 6 माइनस 4 तो ये कितना हो जाएगा 12 छे 18 माइनस कितना हो जाएगा भाई 18 अंसर तो 0 आगिया 0 तो है ये option में फिर क्या दिख्या थे मेरे को लगए 0 नहीं है और अंसर कैसे 0 आगिया जीरो भी option में है आगे बढ़ते 20 नमबर कह रहा है देखो डास ओ बी डास एल एम ओ डास आई एल एम डास बी आई एल ठीक है तो ये हमारा अंसर हो गया ठीक है अंसर नहीं हो गया question हो गया तो फिर बीच में क्या फिल करना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस गारा आरए त्रह तरह फंदरा नो तो पंच पंच के form में इसको आई कर दिया B & O, मीबो, मीबो, वेर इस दिज मीबो, आपसे नमबर A के अंदर है मीबो, ठीक है, चलो, 21 नमबर कुश्चन, क्या कहता है, 6 के बाद 22, रुप जाया है, वाइट होइट है, 6 के बाद 22 है, 92 है, वाट, 2788, ये वैल्यू बहुत बड़ी दिख रही है, ठीक है त कुछ simple सा चीज नहीं जोड़ा गया है, कुछ multiply किया गया है, तब ही जाकि इतनी चोटी सी terms में, इतनी बड़ी value मिल रही है, मेरको तो ऐसा खुद से assume कर लेना, तो 6 से में क्या किया गया है, तो मैं बोल रहा हूँ, 6 में मैं 3 से multiply करूँगा, तो ये काफी करीब आजाएग तो क्या 22 में भी वही काम करेंगे, तो 22 में या तो आप 3 से multiply करो, तिन से multiply करेंगे, तो मैं 4 एड करूँगा, ठीक है, और मैं 22 में 4 से multiply करूँगा, तो मेरको क्या करना होगा भई? आना चाहिए नहीं दीख रहा है थीक थो चार से म्टिप्लाइई करके फिर मेरेको 92 बनाना है तो आंजलाव नियुकंद हो तो इस तरीके से करें मिनने छीज़ा था किसे पर आपने को और हो तो इस सा रहा हुआ है क्र été जूआ कर तो कि दियूटे कर दिया ऊब दो स्थेखो मैंने 3 से भी multiply किया जो कि 92 के करीब नहीं किया तो मेरे को 22 में 4 से multiply कर देना ये 92 के करीब तो नहीं किया वाट उससे काफी करीब आगए तो इस बार कितरा एड़ करना इसके दर इसमें फिर से मैं 4 एड़ कर दूँगा 92 आ जाएगा मतलब मेरे को 4-4 एड़ करना है और 3-4 इस तरीके से continue आगे की तरह बढ़ने है तो मैं इस पर 92 में 5 से multiply कर दूँगा 460 देन मैं यहां पर 4 एड़ करूँगा 464 जो कि मेरे को option में मिल भी रहा option number D के अंदर समझ में आ रहा तो move on फटाक से आगे की तरफ बढ़ने की कोसिस किया करो रुकना नहीं है किसी मैं से पर काम ना है तो कह रहे हैं इन में से बताओ और बताओ पेपर का रिलेशन अगर बुक के साथ है मेडिसीन का डॉक्टर के साथ है फोटो का अलबॉम के साथ है पैन का पैन स्टेंड के साथ है तो ठीक है जिनके संबन्द है वो ठीक है देखो बुक के अंदर पेपर होते हैं अलबॉम के अंदर फोटो होते हैं पैन स्टेंड के अंदर पे O R D E R को अगर हम लिखते हैं डॉलर स्टार फाइब आट दी रेड ओफ और स्टार कुल मिला के देखो R का मतलब हो गया स्टार ठीक है इधर भी देखो R का मतलब हो गया स्टार फिर देखो स्टार मतलब आर की वैल्यू होगई मेरे को स्टार मिलनी चाहिए जो कि स्टार चेक करना वो करते रहे डी की वैल्यू आट दी रेड ओफ है तो लिए के वैल्यू फाइव है नहीं यहाप तो मैरे को डी की वैल्यू इदर फाइव रखनी होगे एकी वैल्यू देखो यह एकी वेल्यू आंड आट करनी होगे हो गोगी वैल्यू डॉन्दा ऐसे करने होगे तो भी मैरे को आप्शन नमर थी ही मिल County 24 देखो यह options हैं A, B, C and D कहारे ना ant, B and insects मदुमक्खी, चीटी, चीटी, मदुमक्खी और कीटी के अंतर क्या कौन सा relation है देखो चाहे हो वो, चीटी, चाहे हो मदुमक्खी दोनों के दोनों क्या एक परकार के कीट हैं, insects है तो यह दोनों इसके अंतर आएंगे चीटी और B, एक ही चीज नहीं होती, वो डिफरेंट चीज़े होती है इसे साब से option number C हमारा answer सही है ठीक है भई, आगे बढ़ते हैं 25 नमर बताओ, जब लक्षमी ने महेश को देखा ठीक है, चलो, कोई दिक्रत नहीं है तो उसने कहा, वह मेरे पुत्र के पिता के ससुर का पुत्र है तो महेश लक्षमी से किस परकार संबन देते हैं चलो, लक्षमी को खरते हैं लक्षमी ने महेश को देखा तो क्या कहा वह मेरे पुत्र के पिता तो मतलब लक्षमी के का जो पुत्र है उसका पिता कौन? लक्षमी के हस्बेंड थी पुत्र के पिता के ससुर का पुत्र है पुत्र के पिता मतलब इसके हस्बेंड के ससुर कौन? जो लक्षमी थी के पादर होंगे तो ससुर का पुत्र है मिलंग्णी की दिूट करते हैं तो बताऊ है लक्षमी को देखा थो उसके कहा हए मेरी पुत्र के पुत्र के पिता के ससुर का पुत्र है तो अब्यस्से चीजे वो उसका भाई हो गया ना तो लक्षमी से तो लक्षमी से क्या हो जाएगा लक्षमी का वो क्या लगेगा भाई लगेगा ब्रदर आगे बढ़ते हैं 26 में कह रहा है तो फिर चौथा नंबर पर कौन सा आएगा देखो इस में इस फोटो को ना क्या किया गया इधर क्लॉक्वाइस 90 डिग्री घुमाया गया है मैं इसको भी क्लॉक्वाइस 90 डिग्री घुमाऊंगा तो कुछ यह इसे बनते ही ऐसे नहीं बनेगा यार इसे बनेगा थोड़ा सा फोटो में गुमाऊंगा तो ऐसे बनेगा ऐसे बनेगा और यह वाला इधर जाएगा यह वाला इधर जाएगा और यह जो चुट्टा गुम रहे है इधर और इधर जाएगा और यह जो इधर से वो तो नीच की साइड जागा तो A में उपर की साइड है तो गलत है ना तो B हमारा सही है क्या कर रहा है इसके अंदर 90 degree clockwise rotate कराना है आपको ठीक है तो यह चीज़ ध्यान में रहे 26 नमर देखो अगर इसको हम इतना तक फिर आपको इस तरीके से दूसरी बाशा में बता हूं नक ही जो चीज़ देkhों पार्ट यहां पर आप और आगले वाले फोटो में देखो यहां पर वह यहां पर आ जा रहे मतलए 208 की डिरेक्ली इंड रोटेट कर दैघिय twitter करा दिया जआं इसको यह भीह सकते तो यह उपर की साइट देखेगा तो उपर की साइट देखने वाला कहां पर है जहां पर नीचे में जीरो है ऑप्शन अबर दो के अंदर है ठीक है तो इस तरीके से कह सकते हैं कम्प्लिटली 180 डिगरी क्लॉकवाइज रूटेट करा दो आपकी भासा में में बोलो तो देखें आगे देखू यह फटो को है यह ऑगया फिर यहां पर यहां पर अगला शीरीज च्या हो जाएगा देखो जो सबसे नीचे था वह उपर वह उपर रहुता है तो सबसे उपर जाएगा तो उन xuल आ प यह है ना square नीचे गया फिर उपर गया फिर उसके नीचे मतलब थर्ड नमबर पे square आगा थर्ड नमबर पे square option नमबर C के अंदर है तो फिर यह तुमारा नहीं हो सकता कभी भी नहीं अब circle को भी देख लो circle देखो second पे था था प्लेस ओफ second पे होना चाहिए था circle तो आपसे नमबर हमारा C ही सही है एक गलत है 29 नमबर देख लो यह इसको देखो बाहर के अंदर के side का भी यह है ना खाली है फिर अंदर के side का dark है फिर इसके अंदर के खाली फिर डार्क तो अंदर के side का इस बार खाली होना चाहिए तो इसे साबसे बी एंड सी तो अंसर नहीं हो सकते हैं ठीक है अब देखो इसके बाहर का फिगर है उसके five sides थें तो इसको अंदर डाला गया अब इसके बाहर में बाहर में जो six sided figure है ठीक अब इसके अंदर six sided नहीं है four sided है तो फिर इसको बनाने के तरीका क्या होना चीज़ से कि लगे कि हाँ वाकई कोई एक fix rule follow क्या जा रहा है यहां पर आपको ascending order descending order याद दिला कहां देखो क्या होता है जैसे इसके बाहर में चार four side वाली figure है इसके बाहर में five side वाली figure है इसके बाहर में छे side वाली पहले यहां से ascending order में गया दिन आगे यहां से हुले लगा छे के बाग फिर बाहर में five side वाली फिगर देन मेरे wenig चाहिए तो four side वाली figure देको d के अंदर है एक अंदर है बी And इर नहीं होगा मैंने डीचन बता दिया था और a के अंदर है आसि ऑप के अंदर नहीं है, five size वाली figure है बार में, तो यह नहीं होगा, य तो या तो a या फिट d तो अब देखो guys, a और d में क्या answer होगा, अब इसके अंदर में Short side वाली figure है, इसके अंदर में four side वाली figure है, इसके अंदर five, फिर इदर से देखो down होँ रहा एब, फिर four side वाली figure then यहां पर मेरे को three side वाली figure चाहिए अंदर में तो three side वाली figure option number ये के अंदर है ठीक है c तो वैसे भी कट गया था हमारा reason क्योंकि अंदर मेरे को dark वाला photo नहीं चाहिए था blank वाला photo चाहिए था तो ये तो answer नहीं होगा ते नहीं कर सकते वाई तीज चलओ अब क्या देखो ये जो photo था एक बार आगे कि तरफ टार्क अपर धार फिर एक बार आगे की तरफ ज़ाधा डार्क एक बार उपर की तरफ जाधा तरफ नेक्स्ट वाले में यह आगे completely cover कर लेगा तो next वाले में आगे completely cover करने में देखो है और उपर वोला वैसी रहेगा न और D के अंदर तो आगे भी cover कर लिया पीछे भी तो D नहीं कर सकते और B A में देखो cover ही नहीं कर रखा वई तो ये भी नहीं होगा तो correct answer option number B अगे की तरफ कर रखा गया बागी other method और देखते तो इसका देखो circle उपर था इसका नीचे इसका उपर इसका नीची इसका उपर देन हमारा नीचे होगा सरकल होगा और blank circle होगा sorry dark sir का लोगा तो spaces पर भी कर सकते थे बागी complete follow कर रहा option number B जो भी तरीक है बागी 30 में से कितना आपने score किया comment करके बताओ और जाने से पहले मैं आपको बता दूँ कि सारे PDF का जो है न मैं आपको याद दिला दे रहा हूं WhatsApp करके बाई करके एक्जाम से पहले आप दो बार ना बना लो reasoning math इक लिए सभी चीज़े जीके वेगारा current effect आप एक्जाम के बाद खुद नाम लोगे कि हाँ सारी PDF होती ना बहुत द्हाल फंक थी तो WhatsApp करो 727904787 और PDF को बाई करके बनाना सुरू करते हूं